नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the level 10 studies में। आज हम 12 दिसंबर 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, press the bell icon. PDF आप telegram- चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? किस दिन इंटरनेशनल माउंटेन डे ऑब्जर्व किया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, 11 दिसंबर को। 11 दिसंबर को इंटरनेशनल माउंटेन डे ऑब्जर्व किया जाता है। ये जो डे है इसकी थीम है माउंटेन बायोडाइवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, हमें दो चीज़ याद रखनी है, थीम और फर्स्ट चीज़ किस दिन मनाया जाता है इंटरनेशनल माउंटेन डे 11 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गोल्फ महासंघ के नए प्रेसिडेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है option A, Annika Sorenstam. The international golf federation जिन्होंने इलेक्ट किया है अनिका सोरेनस्टैम को नई प्रेसिडेंट के रूप में। ये अपना कार्यभार जनवरी 1 2021 से मतलब हैंडल करेंगी। इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन फाउंड हुआ था 1958 में और इसका हेडक्वार्टर लुसेन स्विट्जरलैंड में है। ये आप उनकी इमेज देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की फॉर्ब्स 2020 सूची में किसने टॉप किया है? मतलब कौन जो है ऐसी वुमेन है जो वर्ल्ड की 100 मोस्ट पावरफुल वुमेन में टॉप किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, एंजेला मार्कल। ये आपने लिस्ट देख सकते हैं, टॉप पे एंजेला मार्कल, सेकंड पे क्रिस्टीना लेगार्डे और 41 जो रैंक है वह निर्मला सीतारमन की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री ने छग हनुक्का समिट के त्योहार पर किन देशों के लोगों को शुभकामनाएं दी? मतलब कहने का मतलब है ये जो फेस्टिवल है छग हनुक्का समिट, ये फेस्टिवल किस कंट्री में सेलिब्रेट किया जाता है? और इसका सही आंसर है option D, Israel. Prime minister Narendra Modi ने जो है शुभकामनाएं दी, ठीक है, इजराइल के फेस्टिवल छग हनुक्का समिट को। हनुक्का का मतलब होता है, मतलब इसको चनुक के नाम से भी जाना जाता है। ये 8 दिन का एक ज्यूइश का सेलिब्रेशन होता है। ये लोकेशन देख सकते हैं आप इसराइल की, ठीक है, ये इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया, लेबानॉन। कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशन देखते हैं लाइक का गाजा स्ट्रिप जो हमेशा लेके विवादों में रहता है, ठीक है, वेस्ट बैंक, डेड सी, यहाँ पे जॉर्डन रिवर है, जॉर्डन रिवर डेड सी में आके गिरती है और जबकि ये जो इसका सोर्स जो है वह लेक ऑफ टिबरिस है जॉर्डन रिवर का, यहाँ पे ये गोलन हाइट है, ठीक है, लेबानॉन, सीरिया, और प्राइम मिनिस्टर जो है इसराइल के Benjamin Netanyahu, president Reuven Rivlin, currency Israeli shekel और कैपिटल जेरूसलम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस एनजीओ को 2020 संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार मिला है? मतलब अभी किस एनजीओ को, मतलब इंडिया की एक एनजीओ है, ठीक है, और उसने रिसीव किया है 2020 का यूएन पॉपुलेशन अवार्ड, तो वो कौन सी एनजीओ है? क्वेश्चन ये है, ठीक है, और इसका सही आंसर है option B, help age India. Help age India, ठीक है, ये जो है एनजीओ इंडिया का है जिसे यूएन पॉपुलेशन अवार्ड मिला है। ये पहली बार है जब यूएन पॉपुलेशन अवार्ड जो है वह मिला है। इससे पहले 28 साल पहले जो है इंडिया को 1992 में ये अवार्ड मिला था। इस अवार्ड के बारे में जाने तो इसे स्टैब्लिश किया गया था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा 1981 में। United Nation population award recognise contribution in the field of population and reproductive health. जो पॉपुलेशन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ के फील्ड में जो भी काम करता है उसको यह अवार्ड दिया जाता है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा इसे स्टैब्लिश हुआ था ये अवार्ड 1981 में। और इंडिया की एनजीओ है जिसका नाम है हेल्प एज इंडिया, जिसने ये अवार्ड जीता और ये 28 साल पहले अवार्ड जीता गया था इंडिया के द्वारा, ये सेकेंड टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently India and which country, मतलब हाल ही में भारत और किस देश ने ड्रग कंट्रोल कॉरपोरेशन पर द्विपक्षीय बैठक की? और इसका सही आंसर है म्यांमार। म्यांमार और इंडिया दोनों ही कंट्री ने बायलैटरल मीटिंग की है और जो टॉपिक था वो था ड्रग कंट्रोल कॉरपोरेशन। जो ड्रग्स होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए दोनों ही कंट्रीज के द्वारा एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई। इंडिया की तरफ से नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो और म्यांमार की तरफ से ड्रग एब्यूज कंट्रोल ने पार्टिसिपेट किया। 10 दिसंबर को ये वर्चुअली ऑर्गेनाइज हुई और ये लोकेशन आप देख सकते हैं मैप में, ये म्यांमार है, ठीक है। यहाँ पे एक रखीने प्रोविनेंस है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। ये सिटवे पोर्ट है जहाँ इंडिया और म्यांमार मिलकर काम कर रही है। 2021 के जो फर्स्ट क्वार्टर में ही ये स्टार्ट हो जाएगा ऑपरेशनल। कैपिटल म्यांमार की नेपीतो है, करेंसी बर्मीज क्याट, प्रेसिडेंट जो है वह विन म्यंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, कैरोलिना अरोजो। इनको मिला है रामानुजन अवार्ड 2020 और ये यंग मैथमेटिशियन के लिए इनको ये अवार्ड मिला है। और जानते हैं इनके बारे में, ठीक है। 2020 का रामानुजन प्राइज, ठीक है, यंग मैथमेटिशियन के लिए, ठीक है, वो अवार्ड किया गया है डॉक्टर कैरोलिना अराजो को, जो कि मैथमेटिशियन है, ठीक है, mathematician institute for Pune and applied mathematics में, ठीक है, और ये ब्राज़ील में रियो डी जेनेरियो में, ठीक है।
इंस्टीट्यूट फॉर प्योर, शायद मैंने इसे पुणे बोला था, pure and applied institute for pure, क्योंकि ये जो इंस्टीट्यूट जो है वो ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में है, ठीक है। ये वहाँ की मैथमेटिशियन है जिनको ये Ramanujan prize for young mathematician मिला है। और इनका जो वर्क है वो मेनली फोकस है ज्योमेट्री, जिसका एम ये है कि क्लासीफाई और डिस्क्राइब करना एल्जेब्रिक वैरायटीज़ के स्ट्रक्चर को, ठीक है। एल्जेब्रिक वैरायटीज़ के जो स्ट्रक्चर होते हैं उनको डिस्क्राइब और क्लासीफाई करना इनका एम। अगर हम इस अवार्ड के बारे में बात करें, ठीक है, तो डॉक्टर उससे पहले जैसे इंटरनेशनल मैथमेटिशियन यूनियन हेडक्वार्टर जो है वो बर्लिन जर्मनी में जर्मनी में है और फाउंडेड हुआ था 1920 में। और डॉक्टर अरोजू जो कि वाइस प्रेसिडेंट है इस कमेटी की वुमेन्स के लिए, ठीक है, मैथमेटिशियन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने जगन्नाला जीवन क्रांति योजना शुरू की है? और इसका सही सही आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश जो है उसने लॉन्च की है, मतलब योजना शुरू की है, एक योजना है जिसका नाम है जगन्नाला जीवन क्रांति, ठीक है। ये योजना किसके द्वारा? आंध्र प्रदेश, याद रखना जगन्ना नाला, ठीक है, जगन्ना जीवा क्रांति स्कीम इसे ये भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने जो बात करी वो बात करी थी, ये गलत लिखा हुआ है तभी कंफ्यूजन हो रही थी बार बार, ठीक है। ये ना है जगन्नाना, ठीक है, जगन्नाना जीवन क्रांति योजना की बात हो रही है। इसे मैं शायद ये यहाँ पे ना गलती से एल लग गया है तभी मेरे को ये अटपटा भी लग रहा था, ठीक है। जगन्ना जीवन क्रांति स्कीम, ठीक है, इसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। ये जो स्कीम है वो लॉन्च की गई है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। इसमें क्या होगा, जो हमारी शीप और गॉड्स होती हैं, भेड़ और बकरियां होती हैं, वो डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी विमेंस को, ठीक है। मतलब लगभग ढाई लाख भेड़ और बकरियां जो है वो गिफ्ट की जाएंगी विमेंस को, जिससे विमेंस का एम्पावरमेंट और लिविंग स्टैंडर्ड जो है वह इम्प्रूव होगा। आंध्र प्रदेश के बारे में कुछ स्टैटिक इंफॉर्मेशन, चीफ मिनिस्टर यहाँ पे जगन मोहन रेड्डी हैं और गवर्नर गवर्नर बी हरिचंदन हैं। राजीव गांधी यहाँ पे नेशनल पार्क, श्री वेंकटेश्वरा वेंकटेश्वरा, मौलिंग, पापीकोंडा और राजीव गांधी यहाँ पर नेशनल पार्क है। आंध्र प्रदेश को मैप में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मोरिंगरस, ठीक है, मोरिंगरस की उपन्यास प्रजाति किस स्थान पर वैज्ञानिकों द्वारा पहचानी गई? ठीक है, ये जो नाइन्थ क्वेश्चन है और इसका सही आंसर है western Ghat of Goa. Question इस तरह है कि अभी हाल ही में मोरिंगरस, ठीक है, की उपन्यास, ये एक स्पेसीज है, ठीक है, जो प्रजाति होती है ना, ठीक है, रिसेंटली नोवल स्पेसीज ऑफ, ठीक है, मोरिंगरस की उपन्यास प्रजाति, ठीक है, इस प्रजाति पर किस स्थान पर वैज्ञानिकों द्वारा पहचानी गई? तो इसका सही आंसर है कि ये कहाँ पर अभी इसको पहचाना गया है, वो है गोवा के वेस्टर्न घाट पर।
ठीक है, a new species of Indian mooring grass known for their ecological, जो कि जानी जाती है अपने इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की वजह से, जैसे कि उसके पे फॉडर जो चारा होता है वो, ठीक है, इसकी वजह से जो है वो साइंटिस्ट के द्वारा इसको पहचाना गया है वेस्टर्न घाट गोवा में, ठीक है। अगर हम अग्रहकर रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात करें, क्योंकि इन्होंने ही मतलब इसको डिस्कवर किया है, यहाँ पर पहचाना है, ये इंस्टीट्यूट जो है वह पुणे में है। ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है department of science and technology के तहत, जिसने डिस्कवर की है एक नोवल स्पेसीज जिसका नाम ये है, इसका साइंटिफिक नाम है, ठीक है, गोवा के वेस्टर्न घाट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में दुनिया का पहला उपग्रह आधारित narrow band internet of things network पेश करने के लिए स्काइलो के साथ किसने साझेदारी की है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, बीएसएनएल, ठीक है। अभी हाल ही में, ठीक है, भारत में दुनिया का पहला फर्स्ट उपग्रह आधारित narrow band internet of things network पेश करने के लिए स्काइलो के साथ जो पार्टनरशिप की है वह बीएसएनएल ने की है। ये याद रखना, किसने? बीएसएनएल ने। बीएसएनएल ने पार्टनरशिप की है स्काइलो के साथ और दोनों मिलकर क्या करेंगी, इंट्रोड्यूस करेंगी वर्ल्ड का पहला satellite based narrowband inter narrowband internet of things network, ठीक है। और यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन है कि यह मेड इन इंडिया सॉल्यूशन होगा, क्योंकि यहाँ पे बीएसएनएल जो है वो इंडिया की कंपनी है, ठीक है। ये मेड इन इंडिया सॉल्यूशन होगा, स्वदेश निर्मित होंगी यहाँ पर, ठीक है। जो कि सॉल्यूशन जो होगा वो इंडिजिनियसली डेवलप किया जाएगा स्काइलो के द्वारा, ठीक है, और इसे कनेक्ट किया जाएगा बीएसएनएल सैटेलाइट ग्राउंड इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ, जिससे क्या होगा, पैन इंडिया कवरेज प्रोवाइड करे जाएगा इंडियन सी में, ठीक है। जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो नेटवर्क प्रोवाइड किया जाएगा वो पूरे इंडियन सी में जो है वह इंक्लूड किया जाएगा इसमें। ये कवरेज जो है वो इतना ज़्यादा वाइड होगा, ठीक है, जैसे कि कश्मीर, लद्दाख, कन्याकुमारी, गुजरात, नॉर्थ ईस्ट में, इन सब और इंक्लूडिंग द इंडियन सी, इस सबको ही कनेक्ट करेगा ये पूरा satellite based narrowband internet of things network, जिसके लिए बीएसएनएल ने स्काइलो के साथ पार्टनरशिप की। और कल हमने आपसे जो क्वेश्चन पूछे थे वो थे यूनेस्को द्वारा किस स्थान को विश्व विरासत शहर की सूची में शामिल किया गया है, और इसका सही आंसर है option C Gwalior and Orchha, और ये दोनों ही मध्य प्रदेश की सिटी हैं जिन्हें भी इंक्लूड किया गया है। इंडिया की जो रैंक है वो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में ये गलत है, क्योंकि इंडिया की जो रैंक है वो 10 है, ठीक है। अगर हम नाइन्थ की ही बात करें तो ये 2009 में थी इंडिया की रैंक, वो 9 थी, लेकिन एक प्लेस जो है वो इंडिया जो है वह स्लिप डाउन हो गया है और इस बार 10 है। नेक्स्ट जो है वो गलत है क्योंकि कुवैत, ठीक है, कुवैत के हैं Sheikh Sabah Al Khalid Al Hamad Al Sabah, ठीक है, ये प्राइम मिनिस्टर हैं, इतने सारे अल अल हैं ना, ठीक है, तो कुवैत। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी गलत है, क्योंकि जो आईआईटी गुवाहाटी है ना, उन्होंने एक ऐसी टेक्नोलॉजी बनाई है जैसे जो एयर होता है ना, ठीक है, वहाँ से वो वाटर जो है वो जो है वह हार्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, ये मदद करेगा जैसे कि रेगिस राजस्थ वो सॉरी क्या बोल रही हूँ, रेगिस्तान वाली जगह पे जो है वहाँ पे ये मदद करेगा, जैसे राजस्थान हो गया, ठीक है, ये भी गलत है, सारी गलत है आज। इसका आंसर है एट एट फोर एट, साफ से लिखती हूँ, eight eight four eight point eight six metre. ये नई हाइट है माउंट एवरेस्ट की, जो कि नेपाल और चाइना के द्वारा अनाउंस की गई है। और आप सभी के लिए क्वेश्चंस हैं, रिसेंटली पीएम वानी प्रोजेक्ट समाचारों में है, ये इस प्रोजेक्ट का एम क्या है, ये मैंने काफ़ी डिटेल से बताया था, अगर आपको इसकी डिटेल से और भी जानना है तो मैं इसे कल जब मैं इसका आंसर्स दूंगी ना तब मैं इसको बताऊंगी अच्छे से, ठीक है, और डिटेल में। और 11 दिसंबर के रिवीजन क्वेश्चंस में पहला क्वेश्चन है कि जम्मू कश्मीर ने जो है वह जम्मू कश्मीर जो है वो फर्स्ट यूनियन टेरिटरी बनी है जिसने ऑर्गेनिक यूनियन टेरिटरी का स्टेटस प्राप्त किया है, जबकि सिक्किम जो है वो फर्स्ट स्टेट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इंडिया जो है वह 2023 में जो इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स होंगे उनको होस्ट करेगा, और ये जो इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स जो होंगे उनका इलेवेंथ एडिशन होगा, ये याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट ये है क्या इंडिया इंडियन नेवी जो है वो यूएसए से स्मैश 2000 एंटी ड्रोन सिस्टम खरीदेगा। ये जो एंटी ड्रोन सिस्टम क्या होगा कि एक्चुअली ड्रोन जो छोटे छोटे ड्रोन होते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक हो गए हैं, ठीक है, और जब ये पूरे झुंड में आते हैं ना तो ये पूरे किसी भी कंट्री का पूरा जो सिस्टम होता है ना, मिलिट्री सिस्टम, उसको तबाह कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या यूएसए ने बैन कर दिया कॉटन इंपोर्ट चाइना से, ठीक है। आप इनके आंसर्स जो है कमेंट बॉक्स में दीजिए एंड ट्रू एंड फॉल्स की फॉर्म में, और अगर आपको लगता है कि सही आंसर है तो ठीक है, गलत लिखता है तो सही आंसर्स भी दीजिए, और अगर आपको लगता है कि आप उसके बारे में और एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हो तो वेलकम है आपको, और आप लिख सकते हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन, ठीक है। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.